नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel TET pass all पर। हेलो।
हेलो।
हाँ, कौन?
सर नमस्कार।
नमस्ते।
शिक्षा मित्र।
हम्म।
सर मुझे आपसे ना कुछ क्वेश्चन थे, उनके जवाब चाहिए थे।
बताइए।
जैसे कि आप बोलते हैं कि वो 4 दिवसीय जो ट्रेनिंग है होगी, उसके बाद होगा कुछ, तो वो निपुण भारत वाली है या FLN वाली है?
FLN के अंतर्गत निपुण भारत की ट्रेनिंग चल रही है,
हाँ जी।
तो उसमें कहाँ डाउट है FLN निपुण भारत में?
मतलब ये हमारी ना ये दोनों ट्रेनिंग हो चुकी है हमारी,
हम्म।
तो ये FLN वाली भी और निपुण भारत वाली भी दोनों ट्रेनिंग हो चुकी है।
तो आपको FLN निपुण भारत समझ में आया? FLN एक योजना चलाई गई है, ठीक है, जिसके तहत बहुत सारे कार्यक्रम, बहुत सारे प्रोग्राम डिसाइड किए गए हैं।
हाँ जी। जी। जी सर।
तो FLN तो चल ही रहा है, उसी के अंतर्गत एक योजना और अलग से चलाई गई निपुण भारत, तो ये भी चल रहा है। तो इसमें डाउट कहाँ है निपुण भारत और FLN में?
जी।
अगर आपका FLN का ट्रेनिंग हुआ था, अभी निपुण भारत चल रहा है, ये हुआ, तो गवर्नमेंट योजनाएं लेकर आती है, उनकी प्लानिंग होती है कि हमें ये चीज़ करना है, तो उसके लिए क्या क्या स्टेप्स हैं वो अपना फॉलो करते हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति लेकर आए हैं, उसमें इतना कुछ है कि उसमें सब कुछ लागू करने में न जाने कितने साल लगने वाले हैं।
हाँ जी। हाँ जी।
इसके पहले राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई थी, तो अब उसके बाद ये 2020 में आई है, करीब 34 साल बाद आई है।
हाँ जी। जी।
तो जो पुरानी शिक्षा नीति, यानी कि जो इसके पहले नई शिक्षा नीति थी, उसमें जो जो चीज़ें रखी गई थी, तो उसको पूरा करने में काफ़ी टाइम लगा।
जी सर।
तो इसमें भी बहुत कुछ रखा गया है, वर्तमान समय को देखते हुए, भविष्य की ज़रूरतों को देखते हुए गवर्नमेंट उस हिसाब से आगे बढ़ रही है। तो उसमें जो जो कार्यक्रम उन्होंने तय किया है, वो उसको पूरा करने के लिए जो भी स्टेप्स लेने होंगे ले रहे हैं।
जी। जी सर।
तो अगर कोई चीज़ है, कोई भी कार्य आपने देखा हो, जैसे एग्जाम मान लेते हैं कि स्कूल में एग्जाम होना है, तो जाहिर सी बात है एग्जाम होना है तो पेपर पहले तैयार किया जाएगा,
जी सर। जी सर।
और पेपर पहले तैयार हो गया तो फिर एग्जाम का डेट डिसाइड होगा, फिर उस डेट पर एग्जाम होगा, फिर एग्जाम हो जाने के बाद कॉपी चेक होगी, उसके बाद रिजल्ट जारी होगा। एक प्रोसेस है ना।
हाँ जी सर।
अब अगर बच्चा जो है आज एग्जाम दिया और एग्जाम देने के बाद तुरंत टीचर के पास पहुंच जाए कि सर रिजल्ट हमारा बताइए, तो संभव है क्या वो तुरंत बता दे? कॉपी चेक होगा उसके बाद ही तो बताएगा।
हाँ जी सर।
तो हर चीज़ का एक प्रोसेस है। तो यहाँ तो हम लोग जानते हैं कि जो है कॉपी चेक होना, उसके बाद रिजल्ट आउट होगा। लेकिन जो गवर्नमेंट राष्ट्रीय शिक्षा नीति लेकर आई है, उसमें जो जो चीज़ें वो तय किए हैं, तो मूल मूल चीज़ें जो लक्ष्य जो उनका है, उन्होंने उसमें वो तो लिख दिया कि हमें ये चीज़ें करनी है।
जी सर। जी सर।
उसको करने के लिए क्या क्या डिसाइड किया है, किसको कौन सा काम दिया गया है, क्या क्या योजनाएं बनाई जा रही हैं, वो तो जैसे जैसे सामने आएगा वैसे वैसे न दिखेगा। वो तो हमें आपको नहीं मालूम है।
जी सर। हाँ जी, वो तो वो नहीं पता है जो कुछ करना है उनको, हमें तो स्टेप बाय स्टेप दिखाई देगा वो।
हाँ, हमको हमको आपको क्या दिखाई दे रहा है, जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति में लिखा हुआ है, यानी कि जो रिजल्ट उनको चाहिए।
जी। जी जी।
तो रिजल्ट बता दिया गया है कि हमें ये रिजल्ट चाहिए, हम इस रिजल्ट को पाने के लिए जो कुछ करना पड़ेगा करेंगे।
जी सर।
अब वो क्या क्या करेंगे वो सामने आ रहा है और हम लोग देख रहे हैं।
जी। जी सर।
तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति आपने पढ़ा कि नहीं अभी तक?
नहीं सर, हमने नहीं पढ़ा।
ये आपके ही नहीं, ये सबकी कमी कह लें या समस्या कह लें कि हर कोई हर बहुत कुछ चाह रहा है लेकिन करना कुछ नहीं चाहता। मात्र 108 पेज हैं और उसको उसमें वो भी पूरा नहीं पढ़ना है।
हाँ जी।
शिक्षक भर्ती वाला जहाँ पर है, जिस पेज पर है, एक पेज होगा, दो पेज होगा, इससे ज़्यादा तो नहीं ना।
हाँ जी सर। जी सर।
उसमें एक दो चार पेज ही हैं शिक्षक भर्ती से संबंधित, उसको पढ़ना है।
नहीं सर, हम पढ़ जैसे पढ़ भी लिया है, आपने भेजा था, आपने भेजते रहते हैं आप ग्रुप में, तो लेकिन हमें उस तरह से समझ नहीं आता ना जिस तरह से आप बता देते हो।
अच्छा, तो उसको पढ़ना है। और हाँ, तो अभी प्रधानमंत्री जी एक जगह भाषण दे रहे थे, उसका एक पार्ट हमने काट करके व्हाट्सएप पर कई बार शेयर किया।
हाँ जी, वो बोला है उन्होंने कि हर एक समस्या का समाधान है इसमें।
हाँ, हर समस्या का समाधान उसमें है। उन्होंने कहा है कि बच्चों के साथ इस पर जो है तरह तरह की प्रतियोगिताएं वगैरह कराइए, उनको कॉमा फुल स्टॉप के साथ बताइए, समझाइए।
हाँ जी।
तो अब यहाँ पर ये समझने वाली बात है कि कॉमा से क्या मतलब होता है, फुल स्टॉप से क्या मतलब।
जी।
अगर जो इतना अर्थ समझ रहा है कि कॉमा फुल स्टॉप बोलने का क्या मतलब होता है, तब तो इसका मतलब है कि उसका जो लेवल है समझने का काफ़ी हाई है।
जी। जी।
नहीं तो जिसको ये नहीं समझ में आया।
हाँ है, मतलब हर एक चीज लेके चलना है बच्चों के साथ में।
हाँ, अगर देश का प्रधानमंत्री बोल रहा है कि फुल स्टॉप कॉमा के साथ, इसका मतलब है कि वो उस पर आपका ध्यान केंद्रित कराना चाह रहे हैं कि आपको उस पर भी ध्यान देना है।
जी। जी सर।
और फुल स्टॉप कॉमा को लोग ध्यान नहीं देते हैं। जो फुल स्टॉप कॉमा को नहीं ध्यान देता, it means वो बड़े बड़े वाक्य लिखे हैं, जो शब्द लिखे हैं, उस पर भी ध्यान नहीं देता है, उसका भी मतलब नहीं समझ पाता है।
जी सर।
एक कॉमा एक फुल स्टॉप से अर्थ बदल जाता है। तो जब कॉमा फुल स्टॉप जो नहीं समझ पा रहा तो वो शब्दों को क्या समझेगा, वो ये कहना चाह रहे हैं। तो वो यही कह रहे हैं कि फुल स्टॉप कॉमा पर ध्यान दीजिए, यानी कि एक एक शब्द को, एक एक वाक्य को गहराई समझिए कि उसमें क्या क्या चीज़ें छुपी हुई हैं, उसके अंतर्गत क्या क्या चीज़ें आ रही हैं।
जी। जी सर।
हमने इस ऑडियो को, उनका वीडियो को कई बार कटिंग करके शेयर किया है व्हाट्सएप पर।
सर। हाँ जी। जी सर। और सर एक मैंने ना कई सारे क्वेश्चन लिखे हुए हैं।
हम्म।
आप अपने सारे क्वेश्चन बोलिएगा। उससे पहले एक चीज़ आपको बता दें, अभी अभी जस्ट आपका कॉल आने से पहले एक शिक्षा मित्र ने हमें एक मैसेज किया किसी के द्वारा, जो आप लोग के जो नेता वेता हैं शिक्षा मित्रों के, उनमें से किसी ने कोई पोस्ट लिखा है, तो वही पोस्ट वो हमें भेजे हैं।
हाँ जी सर। जी सर। हाँ जी
थोड़ा सा
सर, एक तो हम नेताओं के चक्कर में बिल्कुल नहीं पड़ते हैं, हम लोग तो बिल्कुल दूर हैं नेताओं से।
चलिए, ये अच्छी बात है, लेकिन हम आपको थोड़ा सा वो पढ़ करके सुना दे रहे हैं और समझा भी दे रहे हैं वो लिख क्या रहे हैं,
हाँ जी।
ताकि देखिए वो जो भी लिख रहा है, चाहे शिक्षा मित्र का कोई नेता हो या शिक्षा मित्र हो, कहीं ना कहीं वो वही चीजें लिख रहा है जो उनके माइंड में चल रही है, जो वो लोग समझ रहे हैं, है ना।
हाँ जी सर। हाँ जी। हाँ जी। नहीं, इस तरह के तो हम लोग देखो पांचों उंगली कभी बराबर नहीं होती है, एक पे एक माँ के बच्चे नहीं बराबर होते, हम तो खैर बहुत ज्यादा है।
और वो हम ये नहीं कह रहे हैं कि हम ये नहीं कह रहे हैं 100%, मैक्सिमम।
हम में से नहीं सर, मैं ये बोलना चाह रही कि हम में से बहुत लोग ऐसे हैं कि जो अभी भी मतलब कुछ भी मानने को तैयार नहीं है। हम में से लोग ऐसे हैं, अगर हम बोलते हैं कि नहीं ऐसा होगा तो हम ही उल्टा बोलते हैं कि नहीं तुम तो अंधभक्त हो, तुम ये उसके नेता के ये, हम लोग ये बोलते हैं हम लोगों को ये।
हाँ, यहाँ प्रॉब्लम क्या है, हाँ हाँ सुनिए, यहाँ प्रॉब्लम क्या है, अगर आप जो है तार्किक बात करेंगी, जेन्युइन सही बात करेंगी, क्योंकि सामने वाला पहले से दिमाग में कुछ लेकर के बैठा हुआ है, तो वो आपकी बात को स्वीकार नहीं करना चाहता।
जी। जी सर।
तो अब वो आपकी बात को काटे कैसे, क्योंकि आप तर्क वाली बातें कर रही हैं, जेन्युइन बातें कर रही हैं, लेकिन वो उसको आपकी तर्क अच्छी नहीं लग रही है, सही बात उसको आपको अच्छी नहीं लग रही, वो बस चाहता है आप उसके मन वाली बात कीजिए।
हाँ जी सर।
तो इस कारण से वो क्या करता है, कुछ नहीं मिलता है तो कह देगा कि ये तो अंधभक्त है, मोदी भक्त है, बीजेपी वाली है, ऐसा ऐसा।
हाँ जी।
या आप जैसे कह रही हैं, ये तो हमारे पास बहुत सारे मैसेज कमेंट आते रहते हैं, क्योंकि हम जेन्युइन बातें करते हैं।
हाँ जी।
तो हम चूंकि बीएड वाले हैं, अगर हम शिक्षा मित्र की कोई बात जेन्युइन करेंगे और वो उनको अच्छा नहीं लगेगा तो वो सीधे कहते हैं ये तो बीएड वाला है, शिक्षा मित्र विरोधी है, यही सब लिखते रहते हैं लोग।
हाँ जी सर। जी जी। नहीं सर, हमारे माइंड में इस तरह की कोई बात नहीं है।
नहीं, हम आपकी बात, हम बात
हम इन लोगों, इस तरह के लोगों से और ऐसे शिक्षा मित्र से भी हम बहुत दूर, हम नहीं बात करते ऐसे लोगों से।
नहीं, अच्छी बात है, हम आपको वो बता रहे हैं जो चीज़ें लोग कर रहे हैं और जो हो रही हैं। खैर, जो शिक्षा मित्र का मैसेज है, अभी आपकी भी सारे क्वेश्चन भी सुनते हैं, हम आपको ये पढ़ करके सुना देते हैं वो जो मैसेज किया गया है हमें।
जी। जी सर। हाँ
इसमें पहला लाइन लिखा हुआ है, आज बेसिक शिक्षा मंत्री के बयान से यह बात स्पष्ट हो गया कि वर्तमान सरकार शिक्षा मित्र के लिए कुछ भी नहीं करेगी।
हाँ जी। हम्म, जी
यानी कि ये शिक्षा मित्र के लिए स्पेशली कुछ करने की बात को लिख रहे हैं कि अब स्पष्ट हो गया है, शिक्षा मंत्री ने कुछ कहा होगा तो अब स्पष्ट हो गया।
जी जी। जी जी।
तो पहली बात तो जिसने लिखा है वो एक नंबर का मूर्ख है, कह रहा है कि अब स्पष्ट हो गया, मतलब इतने दिन से तुम्हें स्पष्ट नहीं था, उन्होंने आज कुछ कहा तो तुम्हें आज स्पष्ट हो रहा है। मतलब गवर्नमेंट ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2 साल पहले लिखित में दे दिया, तब तुमको नहीं समझ में आया कि उनकी क्या प्लानिंग है।
जी।
गवर्नमेंट इतना कुछ बोलती रहती है, कहती रहती है, तब तुम्हें समझ आज स्पष्ट हो रहा है। तो पहली बात तो मंदबुद्धि है, इसी से क्लियर हो गया। अच्छा, अब आगे क्या लिख रहे हैं कि शिक्षा मित्र के पास दो ही रास्ते हैं,
हाँ जी।
जी।
अच्छा, कौन कौन से दो रास्ते बता रहे हैं? पहला कह रहे हैं कि केंद्र या राज्य में सरकार बदलने तक इंतजार।
जी।
अच्छा, तो पहली बात तो इंतजार जो कर रहे हैं तो ये मूर्खता है। अभी तो यूपी के अंदर नई नई सरकार बनी है, तो आने वाले 4 साल तो अभी और हैं, कम से कम 5 साल कि यूपी में तो सरकार नहीं बदलने वाली।
जी।
तो 5 साल बाद का फिर सोचें, और वो भी 5 साल बाद फिर यही आ जाएंगे, फिर ऐसे ही ये 5 साल और इंतजार करते रहेंगे।
जी।
अच्छा, सामने चुनाव है 2024 का केंद्र का, वहाँ ये उम्मीद कर रहे हैं कि केंद्र की सरकार बदल जाएगी।
अखिलेश। हाँ जी। जी। हम्म।
तो वर्तमान में देखा जाए जो धरातल पर, तो बीजेपी का जो कैंडिडेट है मोदी जो है, उनके अगेंस्ट खड़ा होने वाला आज भी अभी तक कोई नहीं है, कहीं नहीं है, किसी भी पार्टी में भी नहीं है।
हम्म। कोई भी नहीं है, कोई भी नहीं है, कहीं तक भी नहीं है।
तो वहाँ भी सरकार बदलने से नहीं रही। चलिए एक बार मान भी लेते हैं सरकार बदल गई, कोई और आ गया, तो क्या वो चुनाव जीतने के बाद सीधे आकर के शिक्षा मित्रों के पैर में गिर जाएगा कि भैया तुम जो है कुर्सी से <laughs> कि तुम भैया,
कोई भी नहीं करेगा सर, कोई भी नहीं करेगा। अखिलेश भी आता तो भी नहीं करता।
तो क्या वो पैर पकड़ लेंगे कि भैया पैर पकड़ लेंगे भैया तुम ही देश चलाओ हम नहीं चलाएंगे।
<laughs> ये बेवकूफ बने बैठे हैं। हाँ। नहीं, ये लोग ना ऐसे सोच रहे थे कि अखिलेश भैया आ जाएंगे और तुरंत आके तुम्हें लेटर थमा देंगे या तुम परमानेंट हो जाओगे।
<laughs>
भाई ऐसा भी होता है क्या? भाई जिसने पहले ही नहीं सोचे तुम लोग कहाँ जाओगे, कैसे करोगे, अब क्या सोचेगा तुम्हारे बारे में।
अगर कोई बाप या कोई माँ जो है अपने बच्चे को मर्डर करना सिखाए, चोरी करना सिखाए, और पॉकेट मारना सिखाए, ये सब सिखाए, तो क्या उस माँ को या बाप को नहीं पता हम क्या सिखा रहे हैं, इसका भविष्य क्या होगा?
ये तो है। हम तो इतना चाहते हैं सर, चाहे थोड़ा हो जाए, थोड़ा लेट हो जाए, लेकिन जो भी हो सही तरीके से, ताकि कोई आने वाला अगला उंगली न उठाए हम लोगों के ऊपर।
तो ऐसे ही, हाँ, तो जब अखिलेश यादव जी ये कर रहे थे, उनको सब पता था हम क्या कर रहे हैं।
ये तो पता ही था।
तो
वरना अगर वो जिद करते ही इनकी मानते नहीं था, अगर उन्हें ये पता होता तो वो टेट ना कराते, विभागीय टेट कराते।
हाँ, रास्ते हजार थे सही तरीके से चलने के, क्योंकि हमारे RTE act में साफ साफ लिखा हुआ है कि टेट से छूट दिया जा सकता है, उसके लिए नियम बने हुए हैं कैसे छूट, तो वो छूट ले सकते थे।
हम्म, जी।
उसमें ये भी लिखा है कि अगर ट्रेंड अध्यापक नहीं है तो ट्रेनिंग से भी छूट दिया जा सकता है।
हम्म,
यानी कि RTE act में हर चीज लिखा हुआ है। कोई भी शिक्षा में तो हमें लगता है RTE act भी नहीं पढ़ा होगा। 2009 में ये लागू हो चुका था,
जी।
तो उसमें तो छूट के सारे प्राविधान बनाए गए थे, फिर भी इन्होंने छूट नहीं लिया। It means ये जो चल रहे थे, जो चाल जिसमें ये सफल भी हुए कि हम देंगे भी तुम ले भी नहीं पाओगे,
हम्म। और हमारा नाम भी हो जाएगा।
यानी हम, हाँ, हमारा नाम हो जाएगा कि हम दिए और जो है बदनाम कोई और होगा कि कोर्ट ने कर दिया तो इन्होंने उन्होंने।
हाँ। और वही काम हुआ, अखिलेश का ठप्पा लग चुका है शिक्षा मित्रों के ऊपर कि ये तो बस उसी पार्टी के हैं।
जबकि ये शिक्षा मित्र के लिए इनको ट्रेनिंग देने का प्रोग्राम शुरुआत किसने किया था?
<laughs>
मायावती जी ने।
मायावती ने किया था सर ये तो।
तो सारा काम मायावती जी ने किया, आ कर के सारा गड़बड़ उन्होंने किया, लेकिन क्रेडिट सारा वो ले जाते हैं। क्यों? क्योंकि हम दिए हैं मगर तुम ले नहीं पाए तो हम क्या करें।
जी।
<laughs> खैर वो पुराने
इन्होंने तो वो भी किया था ना कि पहले ही बैच शुरू करा देता दूसरा भी, वरना ये था कि पहला कंप्लीट हो जाए तब दूसरा शुरू होगा।
तो एक्चुअली देखिए, हम उनको कुछ उनकी बुराई नहीं करना चाह रहे, लेकिन हम फैक्ट पर बात कर रहे हैं कि जब अखिलेश यादव जी आए थे, इनका अपना कोई धरातल, खुद का कोई धरातल नहीं था यूपी के अंदर। सिर्फ इनके पीछे जो बैकग्राउंड था मुलायम सिंह यादव जी का, उस कारण से ये सीएम बने।
जी।
पहला पॉइंट ये था। उसके बाद हाँ, इसके बाद दूसरा पॉइंट ये था, हम लोगों ने या अन्य लोगों ने सबने वोट दिया था इनको, और इस उम्मीद से दिया था कि ये बाहर से पढ़कर आ रहे हैं, युवा हैं, युवाओं को समझेंगे और नई नई टेक्नोलॉजी वगैरह चूंकि बाहर से आ रहे हैं तो वहाँ की चीज़ों को इन्होंने देखा है करीब से, तो ये काफ़ी कुछ अच्छा करेंगे, इस उम्मीद से इनको जिताया।
अब वो है नहीं, अब बन भी नहीं पाए। हाँ जी, यही था कि भाई युवा है कि थोड़ा सा कुछ तो चेंज होगा।
तो सारे फैक्टर जो जो सोच करके इनको जिताया गया था वो सारे फेल हो गए थे। ये भी जानते थे कि हम किन कारणों से जीते हैं, फिर भविष्य में ये कारण हमेशा नहीं रहेंगे, तो ये कुछ और कारण लेके आना चाहते थे।
जी सर।
तो जानते हैं कि पढ़े लिखे लोग जो है ज़्यादा दिन बेवकूफ़ नहीं बनाए जा सकते। बेवकूफ़ तो किसी को भी बनाया जा सकता है, लेकिन पढ़े लिखे लोगों को ज़्यादा समय तक नहीं बना के रखा जा सकता।
जी सर।
हाँ, लेकिन जो थोड़ा कम पढ़े लिखे हैं या नहीं पढ़े लिखे हैं या जो ज़्यादा चालाकी दुनियादारी नहीं जानते हैं, उनको थोड़ा लंबे समय तक बेवकूफ़ बनाया जा सकता है।
जी सर।
बहुत लंबे समय तक नहीं, लेकिन थोड़ा लंबे समय तक बनाया जा सकता है। तो इनका उद्देश्य था कि इस 5 साल के कार्यकाल के बाद फिर अगला चुनाव जीतना है, तो कुछ ऐसे पॉइंट लेकर के चलो, कुछ ऐसे गुट को लेकर के चलो कि फिर हम सत्ता में आ जाएं। बस इस कारण से जल्दबाजी में इन्होंने उल्टा सीधा सब किया।
जी
खैर, काम उन्होंने जो किया वो अच्छा काम था, समायोजन करना सही था, शिक्षा मित्रों को उनका हक देना सही था, लेकिन तरीका गलत अपनाया, ये उनकी गलती थी।
जी सर। जी सर। जी
और वो ये ऐसा नहीं कि गलती से किए, जानबूझ कर किए, क्योंकि वो वही चाहते थे कि हम बेटा तुम्हें देंगे भी और तुम ले भी नहीं पाओगे, यानी हमारे बजट पर खर्चा भी नहीं गिरेगा और केंद्र से हमको अनुमति तो मिलनी नहीं है, तो ये उल्टा सीधा करने के लिए तो ऐसा करते हैं कि कुछ कर देते हैं, हम दे देंगे और फिर मुद्दा उलझ जाएगा, मेरा नाम हो जाएगा हम किए थे।
जी जी
तो बस वो अपने चाल में कामयाब रहे। खैर, आते हैं फिर से उस पर।
जी
तो उन्होंने लिखा है कि आगे जो है दूसरी सरकार आएगी तो ऐसा हो सकता है, तो दूसरी कोई सरकार आ जाएगी, असंभव है कि नियम विरुद्ध जाकर के अब करे, क्योंकि एक बार सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है और नियम में ऐसा कहीं नहीं है कि संविदा शिक्षकों को परमानेंट किया जाए।
जी जी सर।
नियम यही है, सिर्फ विज्ञापन जारी कीजिए, सबको मौका दीजिए, कि जिसको जो लाभ देना है उस विज्ञापन के अंतर्गत घोषित कीजिए, घोषणा कीजिए कि हम इनको ये वेटेज देंगे, ऐसा ऐसा लाभ देंगे।
जी सर। जी
उसका लाभ देते हुए जो लोग सफल हो जाएं उनको ले लीजिए, यही है।
जी।
तो अब बताइए ये जो लिख रहे हैं नेताजी लोग कहाँ तक सही है। अच्छा, इन्होंने एक चीज़ और लिखा है आगे कि जिस औजार को लेकर आए दिन सरकार शिक्षा मित्र के ऊपर बयानबाजी कर रही है, यानी सुप्रीम कोर्ट ने इनके समायोजन को निरस्त कर दिया है, हमारी सरकार इन्हें 3,500 से 10,000 दे रही है, यानी 25 जुलाई 2017 के जजमेंट को इंटरनेशनल अदालत में चुनौती देनी होगी।
हम्म। हाँ।
अब बताइए, इंटरनेशनल अदालत के पास इतने बड़े संसार में एक छोटा सा देश भारत, उस छोटे से देश भारत के अंदर एक छोटा सा राज्य उत्तर प्रदेश, और एक छोटा सा राज्य उत्तर प्रदेश, उसमें एक छोटा सा गुट शिक्षा मित्र, उसका <laughs> मुद्दा इंटरनेशनल अदालत सुनेगी।
<laughs> तो सुनेंगे।
<laughs> तो एकदम मूर्ख वाली बात कर रहे हैं।
ये पागल हो गए, इनका दिमाग चल गया है सर। हम्म।
खैर, हाँ, ये जो भी है बातें इसको छोड़ देते हैं। तो आगे कोई समायोजन, हाँ एक मिनट आपकी बात सुन रहे हैं हम, आपको क्लियर कर दें।
सर सर मेरा एक क्वेश्चन। चलो चलो आप ही बताओ सर, आप बोल रहे थे।
हाँ, शिक्षा मित्र का कोई समायोजन नहीं होना। हम लिखते हैं जो समायोजन, वो सिर्फ इसलिए लिखते हैं कि ये शब्द बहुत जल्दी जो है शिक्षा मित्रों को समझ में आता है, तो बात समझाने के लिए हम लिखते हैं।
हम्म,
विज्ञापन आने जा रहा है, उस विज्ञापन में शिक्षा मित्रों को तरह तरह के लाभ दिए जाएंगे, फॉर्म सब लोग भरेंगे, शिक्षा मित्र को तरह तरह के लाभ दिए जाएंगे।
जी जी। हम्म, जी जी
और जब विज्ञापन जो सामने आएगा, जब आप उसको पढ़ेंगी तो एकदम क्लियर हो जाएगा कि कैसे क्या होना है।
जी। हम्म, जी सर।
और जो प्लानिंग है वो इस हिसाब से है कि जो टेट पास शिक्षा मित्र हैं वो प्राइमरी में, जो टेट पास नहीं है उनको प्री प्राइमरी में, और 100% शिक्षा मित्र को कर देना है परमानेंट, लेकिन नियम से होगा सब कुछ।
जी। हाँ जी सर, मैं ये जानना चाह रही थी, जैसे कि आप बोल रहे हैं कि परमानेंट भी होंगे, उसके पीछे कोई एग्जाम वगैरह, कोई सुपर टेट देना होगा या इस तरह की कोई तैयारी, फिर हम तैयारी रखेंगे ना अपनी, इसलिए।
देखिए, कोई सुपर टेट एग्जाम नहीं होने वाला है इसमें जो होने जा रहा है।
जी सर।
सुपर टेट जो हो रहा है, जो भर्तियां आ रही हैं, वो अलग प्रोसेस है।
जी सर। हाँ जी।
आप जानती हैं कि नियमों में तरह तरह बदलाव होते रहते हैं,
हाँ जी, चेंज होते रहते हैं सर।
वो तो उनके हाथ में है।
जी।
आज कोई नियम बदलाव कर दें तो बिना सुपर टेट के होगा, कल फिर लगा दें सुपर टेट तो सुपर टेट से होगा, कोई इस पर ऑब्जेक्शन नहीं कर सकता।
जी सर।
तो वो अलग मैटर है, सुपर टेट जो हो रहा है ये अलग मैटर है। इसमें सुपर टेट नहीं देना है। जो कोर्ट में कहा गया था तीसरे मौके की बात, आप इसको तीसरा मौका ही मान लीजिए। यहाँ सुपर टेट नहीं देना है, डायरेक्ट विज्ञापन आएगा, उसमें फॉर्म भरना है,
जी सर। जी सर।
जी।
और जो प्रोसेस होगा वो मेरिट बेस पर होगा। मेरिट कैसे बनेगी, लेना तो लगभग लगभग मान के चलिए सबको, क्योंकि पद इतने ज़्यादा हैं।
जी। जी।
प्री प्राइमरी अभी नया नया शुरू हुआ है।
हाँ जी।
प्राइमरी में आपको याद होगा जब कोर्ट में मुद्दा चल रहा था, अखिलेश यादव जी ने ही हलफनामा लगाया था कि 4 लाख पद हमारे पास और हैं, इनको बाहर मत कीजिए।
जी। जी।
तो वो 4 लाख अभी तक तो भरे नहीं हैं।
जी।
जो भी भर्ती हुई है, जो समायोजन रद्द हुआ उसी के पद पर हुआ है।
जी। जी।
तो पद अगर देखा जाए तो 4 लाख जो अखिलेश जी कह रहे थे, हम मान लेते हैं चलिए प्राइमरी में वही 4 लाख हैं।
जी।
उसके बाद प्री प्राइमरी भी तो नया शुरू हो गया, यहाँ पर भी तो लाखों पद बन गए, तो पद तो बहुत हैं यूपी के अंदर।
जी।
तो गवर्नमेंट वो प्रोसेस लेकर आ रही है, इस तरीके से कर रही है कि सीक्वेंस में लगभग सभी लोग हो जाएंगे, कोई भी नहीं बचेगा। हाँ, प्रोसेस में ये हो सकता है मेरिट बनाने में कि जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति में कहा गया है इंटरव्यू डेमो,
जी।
तो उसमें कहा तो गया है, अभी तक सरकार ने लागू नहीं किया है, लेकिन मान लेते हैं कि आज हम आप बात कर रहे हैं,
जी। जी सर।
कल मान लेते हैं ये लागू ही हो जाए, या आज शाम तक हो सकता है लेटर आ जाए कि हाँ इंटरव्यू डेमो होगा, लागू हो जाए, तो फिर हमको आपको तो देना ही पड़ेगा ना।
जी। जी। जी।
उसका कोई ऑब्जेक्शन करे या कुछ भी करे, बच तो नहीं पाएगा।
नहीं, वो तो नियम है, जो बनेगा वो तो करना ही होगा।
तो इसलिए इंटरव्यू डेमो को माइंड में 100% मान कर चलिए कि होगा। हो गया तो अच्छी बात, नहीं होता है डायरेक्ट करते हैं तब तो और अच्छी बात।
जी। हाँ जी सर।
तो अभी से अगर इंटरव्यू डेमो को माइंड में जो रखकर चलेगा, वो तैयारी करेगा, वो तैयार रहेगा कि जो भी परिस्थिति आएगी हम फेस करेंगे।
जी। मतलब चलो ठीक है, हम इंटरव्यू डेमो की तैयारी करते हैं, मतलब हम कैसे तैयारी करें सर, हमें ये नहीं पता नहीं क्या सब्जेक्ट लें, क्या करें, मतलब कैसे करें।
हम्म हम्म। देखिए, जब भी कुछ नया आता है, जैसे 2011 में जब टीईटी आया था, तो उस वक्त न कोई कोचिंग था, न यूट्यूब था, न कोई बताने वाला था, कुछ भी क्लियर नहीं था।
हाँ जी। जी सर।
फिर सुपर टेट आया पहली बार, तो वही कंडीशन सेम हुआ। तो जब भी कुछ नया आता है तो इस तरह का कंफ्यूजन होता ही होता है। लेकिन
जी।
इतना भी नहीं है कि अचानक से कोई चीज़ आएगा तो उसका लेवल IAS PCS का रख देंगे। सामान्य सी बात है, जिस स्टेज पर हम हैं, जो इस स्टेज पर लगभग होता आया है या कहीं भी यूपी के अंदर या अन्य कहीं पर भी, तो लगभग मिलता जुलता ही देखने को मिलेगा।
जी सर। जी। जी।
तो यूपी का ही उठा लेते हैं, सुपर टेट हुआ है यूपी के अंदर, उसका एक सिलेबस है ही, ये सबको पता है।
जी सर। जी।
तो अगर हम आप ये मान लें कि वही सिलेबस ही इंटरव्यू डेमो में रहेगा, इन डेमो में तो क्लास में पढ़ाना होता है, इंटरव्यू में मान लेते हैं कि वही सिलेबस रहेगा, उससे बाहर नहीं जाएंगे, क्योंकि सुपर टेट का जो सिलेबस है वही अपने आप में बहुत ज़्यादा है।
जी। वो तो बहुत ज़्यादा है सर।
तो जो भी सुपर टेट की तैयारी रखेगा उसको इंटरव्यू में एक प्रश्न ऐसा नहीं मिलेगा जिसका जवाब न दे पाए।
जी। जी सर।
तो बस सुपर टेट का सिलेबस उठा लीजिए, 2 बार सुपर टेट हुए हैं, 68,500 और 69,000, एक लिखित में हुआ है, एक ऑब्जेक्टिव हुआ है।
जी। जी।
तो पैटर्न चाहे जो था उसका सिलेबस आप ले लीजिए, और पढ़िए।
जी।
जैसे एग्जाम्पल में लेते हैं हिंदी। अब हिंदी चाहे वो सुपर टेट में आए या एसएससी के एग्जाम में आए या आईएएस के एग्जाम में आए, हिंदी के चैप्टर्स तो वही रहने वाले हैं।
हाँ जी। जी।
बस ये है कि Level change होता है कि कौन सा एग्जाम है, उसका पूछने का पैटर्न चेंज हो जाता है।
हाँ जी। <clears throat>
ठीक है। तो ना आईएएस देना है ना एसएससी देना है।
जी सर।
यहाँ पर जो
शायद ऐसा रहे सर कि जैसे कि हम लोग फिफ्थ तक पढ़ाते हैं तो इसी के राउंड फिगर में पूछे।
आप ये मान कर चलिए कि क्लास 8 तक का सिलेबस हर हाल में कवर, क्योंकि जहाँ तक जिसको पढ़ाना है उससे अपर लेवल का, उससे ऊपर के लेवल का सिलेबस रखा जाता है, उसमें कवर किया जाता है।
एट तक का। हाँ जी, ये समझ गया। हाँ जी।
तो हमेशा पैटर्न टफ किया जाता है थोड़ा सा, ताकि थोड़ा ज़्यादा नॉलेज रहेगा तभी तो अच्छे से पढ़ा पाएगा।
जी सर।
तो कम से कम कक्षा 8 तक के सारे सब्जेक्ट्स का नॉलेज होना चाहिए। और सुपर टेट में फिर उसके बाद देख लीजिए क्या बच जा रहा है। तो भाषा 2 या 3 रहने वाला है। तो अगर 2 माना जाए तो हिंदी रहेगा ही रहेगा, और दूसरी भाषा इंग्लिश जो कि कॉमन आजकल हो गई है।
जी।
तीसरी भाषा में जो भी जो पढ़ना चाहे, चाहे संस्कृत या उर्दू, इसका जो भी हो।
जी सर। जी।
और 3 भाषा तो मान कर चलिए। इसके बाद मैथ से तो पीछा नहीं छूटने वाला है। तो कम से कम, हाँ कम से कम क्लास 8 तो नहीं कहेंगे, क्लास 7 तक का मैथ, संभव हो तो क्लास 8 तक का भी, नहीं तो कम से कम क्लास 6 या 7 तक का मैथ हर हाल में आना चाहिए।
हाँ जी, मैथ भी हो गई।
हर छोटी से छोटी चीज़ मालूम होनी चाहिए। और मैथ का ही एक पार्ट है रीजनिंग।
जी।
रीजनिंग में 10-12 चैप्टर हैं जो कि पढ़ने होंगे, तो वो इसमें साथ में आ जाएगा। स्टैटिक्स यानी सांख्यिकी, वो इसी का पार्ट है, वो आ जाता है, 7 8 में भी है, 6 में भी है।
हम्म।
तो ये हो गया।
जी।
इसके बाद जीएस में आ जाए तो जीएस का फील्ड तो बहुत बड़ा है।
जी।
अगर आर्ट्स में जाएंगी तो आर्ट्स में आपका इतिहास है, भूगोल है, इसके बाद अर्थशास्त्र है, नागरिक शास्त्र, राजनीति शास्त्र है, समाज शास्त्र है, दर्शन है, कला साहित्य है, बहुत सारी चीज़ें हैं।
सारे हैं सर इसमें। <laughs> जी।
तो इसके बाद साइंस में जाएंगे तो साइंस में आपका आ जाता है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, पारिस्थितिकी तंत्र। और टेक्नोलॉजी में चले जाइए तो टेक्नोलॉजी है, कंप्यूटर है, शैक्षिक टेक्नोलॉजी है, शिक्षा क्षेत्र में क्या क्या हो रहा है, हाँ ये सब मिल जाएगा।
जी। सारे हैं सर, लुसेंट की बुक में है सब चीजें हैं। हाँ जी।
इसके बाद करंट में क्या चल रहा है तो अखबार पढ़ते रहना है, पत्रिकाएं पढ़ते रहना है।
जी सर।
तो यही सब रहेगा, इससे बाहर तो नहीं जाने वाला है।
और बताइए कहाँ डाउट है कहीं?
सर एक जैसे कि आप बोलते हैं कि 2011 से 18 तक के सभी टेट पास को वर्षवार नियुक्ति के लिए, सर ये तो मतलब वर्षवार जो नियुक्ति है तो ये तो सभी के लिए होगी ना, इसमें मतलब सभी लोग आते होंगे।
अभी गवर्नमेंट घोषणा करेगी, विज्ञापन जारी होगा, तो जब भी कोई विज्ञापन जारी होता है तो उसमें लिखा होता है कि योग्यता क्या क्या है।
जी
तो जब ये विज्ञापन निकलेगा प्राइमरी का और प्री प्राइमरी का, तो वहाँ पर कुछ शर्तें लिखी होंगी विज्ञापन के लिए कि
जी जी। सर मेरे 2019 का टेट है, वो सीटेट किया हुआ है।
तो उसमें शर्त, अच्छा, तो उसमें शर्त होगा कि आप ट्रेंड हैं या नहीं है, यानी आपने कौन सा ट्रेनिंग कोर्स किया है, तो ये पहला पूछा जाएगा। आप इंटर पास हैं, ग्रेजुएट हैं, ये सब उसमें होगा। कम से कम इंटर या कम से कम ग्रेजुएशन तो निर्धारित रहेगा ही रहेगा।
हाँ जी।
तो एक तो हो गया कि सामान्य पढ़ाई, इंटर या फिर ग्रेजुएशन, उसके बाद टीचर ट्रेनिंग कोर्स से संबंधित जानकारी मांगी जाएगी।
जी
इसके बाद टेट प्राइमरी लेवल पर कंपलसरी रहेगा, प्री प्राइमरी में तो टेट अभी है ही नहीं।
जी जी सर।
प्री प्राइमरी में भी टेट आएगा, लेकिन अभी चूंकि शिक्षा में तो मुद्दा काफ़ी लंबे समय चल रहा है, तो इस वजह से अभी प्राइमरी टेट लागू नहीं किया जा रहा है।
जी।
नहीं तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति में तो स्पष्ट लिखा है कि प्री प्राइमरी में भी टेट होगा, क्योंकि शिक्षा में तो हाँ, प्री प्राइमरी का भी होगा, टीजीटी के लिए भी होगा, पीएचडी के लिए भी होगा, यानी कि प्री प्राइमरी से इंटर तक।
अच्छा, प्री प्राइमरी का भी अलग से टेट होगा? हाँ जी, वो तो सुना है मैंने, उनके लिए तो सुना है, प्री प्राइमरी के लिए नहीं सुना मैंने, वो आपसे ही सुना।
तो सुन क्यों रही हैं? सिर्फ आप पढ़िए ना राष्ट्रीय शिक्षा नीति, उसमें साफ साफ लिखा है। जो आप सुन रही हैं वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति का ही पार्ट है, जो कि कभी उसमें कुछ काम होता है तो अखबार वाले छापते हैं और सोशल मीडिया पर, फेसबुक वगैरह पर लोग उसी की चर्चा कर रहे होते हैं।
हाँ जी। जी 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 सर।
तो वो तो 2 साल पहले ही गवर्नमेंट ने घोषणा कर दिया है ना।
जी सर।
खैर आते हैं तो प्री प्राइमरी में भी टेट लागू होना कंपलसरी है, ये होगा ही होगा। लेकिन चूंकि शिक्षा में तो मुद्दा काफ़ी लंबे समय से चला आ रहा है और इसको हल करना है, और इसी कारण से क्लास 1-2 को प्राइमरी से प्री प्राइमरी में किया गया है, ताकि टेट ये वाली समस्या ना आने पाए।
जी जी
तो जब तक ये मुद्दा हल नहीं हो जाता है तब तक हमें उम्मीद नहीं है कि प्री प्राइमरी में टेट गवर्नमेंट लागू करेगी, एनसीटी अभी लागू नहीं करेगी जब तक शिक्षा में तो मुद्दा हल नहीं हो जाता।
जी। या फिर कोई भर्ती भी नहीं आएगी सर कोई इससे पहले?
हाँ, यूपी के अंदर तो कह सकते हैं कि अभी फिलहाल कोई भर्ती तब तक नहीं आएगी जब तक ये जो हम बता रहे हैं ये सब हो नहीं जाता। और अगर मान लेते हैं कि इत्तेफाक से गवर्नमेंट कोई निकालती भी है कि ताकि और अन्य लोग ऑब्जेक्शन न करें, तो एक विज्ञापन निकाल देगी, वो अलग प्रोसेस चलता रहेगा, उसमें जिसको आवेदन करना होगा वो अपना करता रहेगा।
तब तक नहीं आएगी। जी जी।
लेकिन उम्मीद नहीं है कि कोई भर्ती आने वाली है, कहीं से कोई चर्चा नहीं हो रही है, कुछ सुनाई नहीं दे रहा।
हम्म।
अच्छा, और जो राज्यों के टेट होते हैं वो भी देखिए अभी हरियाणा से भी कुछ न्यूज आ रहे हैं, हमने डाला है ग्रुप में Telegram पर।
जी।
बिहार से तो क्लियर हो गया है कि वहाँ पर राज्य का टेट नहीं होगा अब। और यूपी सरकार भी टीईटी पर अभी तक कुछ नहीं कह रही है।
जी सर।
जी सर।
तो यूपी टेट भी मान के चलिए कि अब बंद हो चुका है। अगर होता भी है तो एक बार हो सकता है और करा दें, नहीं तो अब बंद ही है।
शायद मुझे ना आज मैंने पढ़ा कि नोटिफिकेशन आएगा, आप लोग ऐसे इसको चेक करें, ये वाली न्यूज़ थी आज यूपी टेट के बारे में। <laughs>
किसी का पोस्ट होगा या कोई वेबसाइट वाला लिख रहा होगा अपने मन से।
हाँ जी। वेबसाइट वाला नहीं, वेबसाइट वाला होगा सर वो कोई।
हाँ हाँ।
वो मैंने खोला तो नहीं है, क्या लिखा हुआ होगा उसमें, मैंने पढ़ा था आज न्यूज़ में।
तो ये जो अखबार वाले लिखते हैं, ये जो फेसबुक पर लोग लिखते हैं, या जो कोई वेबसाइट लिख रहा होता है, तो ये दो तरह के न्यूज़ लिखते हैं।
हाँ जी।
एक तो ऑथेंटिक न्यूज़ जो गवर्नमेंट ने घोषणा कर दिया या जो वास्तव में हो चुका है उसको लिखते हैं।
हाँ जी।
दूसरा ये संभावनाओं पर लिखते हैं, अपने मन के विचार लिखते हैं या किसी और के मन के विचार लिखते हैं। तो जो मन के विचार हैं वो उसका कोई मतलब नहीं बनता है।
जी। हाँ जी सर।
तो गवर्नमेंट ने अभी तक कहीं घोषणा नहीं किया है टीईटी का, अभी तक कोई चर्चा नहीं है, ना सुपर टेट का ना टेट का।
जी।
तो होगा नहीं होगा, सबका अपना अपना विचार है, होते कहीं नहीं दिख रहा है।
जी सर।
और यूपी टेट अब मान करके चलिए कि बंद ही होना है, क्यों कोई मतलब नहीं है दो दो टेट कराने का।
जी। हाँ। नहीं, दोनों टेट वैसे भी इतना खर्चा होता है गवर्नमेंट का, वो सेंटर का भी कराएगी और फिर उसका भी कराएगी, इसका भी।
हम्म हम्म। और कहीं कोई डाउट?
नहीं सर, बस मुझे तो यही क्वेश्चन मैं काफ़ी दिन से ले बैठी थी कि सर का कॉल लगेगा तब सर से पूछूंगी।
तो एक चीज क्लियर हो गया ना कि समायोजन जो हुआ था और रद्द हुआ, और अब भविष्य में समायोजन नहीं होगा, ये तो क्लियर है ना अब?
सबसे पहले तो सर हम लोगों का समायोजन ही नहीं हुआ था। <laughs> हम तो लास्ट में है ना, में से इंटरेस्ट है, कोई समायोजन होगा या नहीं होगा, हुआ था या नहीं हुआ था सर।
अच्छा अच्छा, जो समायोजन हुआ था उसमें आप नहीं थे?
<laughs> नहीं, हम नहीं थे, हम तो लास्ट में लगे थे, हमारे तो 2008 में लगे थे, उससे हम लोग बचे हुए थे।
अच्छा अच्छा, तो अभी आप शिक्षा मित्र ही हैं ना?
हाँ जी, अभी शिक्षा मित्र है।
अच्छा, तो यानी कि आप 3,500 पा रही थी, फिर उससे 10,000 पर आई हैं, वो 30,000 वाला आपको।
हाँ जी, और बस फिर हमें एक फायदा ये हुआ है इस गवर्नमेंट का आने का, हम पहले अपने मायके में थे, अब हम अपने ससुराल में आ गए हैं।
अच्छा अच्छा, नहीं एक और फायदा हुआ है।
हाँ जी हाँ, सैलरी बढ़ गई है। <laughs>
नहीं, सैलरी बढ़ गई कि नहीं बात करेंगे। एक व्यक्ति, एक रिक्शा वाला, उसको आप राजा बनाइए बड़ा खुश होगा, लेकिन जिस दिन उस गद्दी से उसको उतारा जाएगा उस दिन उससे दुख होगा है, लेकिन वो रिक्शा वाला ही।
और <laughs> हाँ जी।
इसको आप अनर्गल ना लीजिएगा, बुरा ना मानिएगा, हम सिर्फ मानसिकता की बात कर रहे हैं कि किसी को ऊपर ले जाना आसान है, वो उस ऊपर जाने को स्वीकार कर लेगा आसानी से।
नहीं, ये तो खैर बहुत गलत बात हुई है, मतलब एकदम से तो या तो फिर आप लोगों ने सब कुछ दे दिया उन्हें और फिर ले भी लिया।
हम्म। नहीं, जो हुआ है हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं, जो हम हुआ उसकी बात नहीं कर रहे हैं, हम एक सामान्य प्रवृत्ति की बात कर रहे हैं कि किसी भी व्यक्ति को जहां पर है वो उस जगह से ऊपर ले जाना।
हम्म। हम्म, जी। जी।
जैसे वो सुपर 30 वाले हैं ना बिहार के एक सर, वो जहां थे जैसे पढ़ा रहे थे बड़े खुश थे, अचानक से वो शायद करोड़पति में गए और उन्होंने कुछ करोड़ जीत लिया, आप कभी कहानी पढ़िएगा उनका, तो उनका बहुत बढ़िया चल रहा था, लेकिन जब करोड़पति में जीते उसके बाद उनकी कहानी पढ़िएगा क्या हुआ, तो बहुत बुरे दिन आए उनके।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हम्म, जी। जी।
क्यों आए?
जी।
तो जब उनके पास पैसा आया तो लोगों की अपेक्षाएं बढ़ गई उनसे।
जी। ये तो बढ़ती है सर।
हाँ, उनकी भी थिंकिंग बढ़ गई, उनके भी खर्चे बढ़ गए, तरह तरह की चीजें करने लगे। तो भाई वो अचानक आया ना, वो ऐसा तो नहीं है कि आपकी सैलरी फिक्स हो गई हमेशा मिलेगा उतना, वो अचानक आया।
जी। जी।
अब वो अचानक कोई चीज़ जब मिलता है तो उसको बैलेंस करना बड़ा मुश्किल होता है, हर कोई जो है उड़ने लगता है। तो कुछ ऐसा ही उस वक्त हुआ होगा उनके साथ, लेकिन जैसे जैसे वो पैसे खत्म हो गए तो अब तो फिर वही उनकी वही कहानी शुरू जहाँ थे वो।
जी सर।
तो ये बड़ा तकलीफदेह होता है, जब भी कोई ऊपर जाता है तब तो बड़ा अच्छा लगता है, बहुत खुशी मिलती है।
हाँ जी। नहीं, और लोग सोचते थे कि ये हमारा समायोजन नहीं हुआ है, इन लोगों का हो गया है, दुखी होते थे कि स्टे हो गया है। हम फिर भी सर यही बोलते थे कि थोड़ा सब्र रखो, पता नहीं क्या अच्छा लिखा हुआ है हम लोगों के बारे में।
हम कहते हैं हम्म हम्म
ऐसे नहीं है भाई, जब हमारा टाइम आएगा तब हम लोगों का भी हो जाएगा। <laughs> लेकिन वो अच्छा ही हुआ जो भी हुआ सर।
हम्म। अगर हमसे कोई पूछेगा हम ये कहेंगे कि जिनका समायोजन नहीं हुआ था वो ज़्यादा अच्छे हैं। कारण क्या है? वो 3,500 पा रहे थे, 3,500 ही पाते रहे। उनको पता था कि हमें कैसे एडजस्ट करना है इतने में, वो एडजस्ट करते रहे और फिर 3.5 से जब 10,000 पर आए तो वो 10,000 पर जीना शुरू कर दिए।
जी। जी। जी।
लेकिन जो 3,500 से 30,000 पर गए थे, अब ये भी एक सुसाइड हुआ है, कहाँ बिजनौर या कहीं हुआ है, कौशल नाम है शायद, उनकी कहानी आप पढ़िएगा।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ
उनकी श्रीमती जी ने जब बताया है हर चीज़, तो वो हमने जब पढ़ा उनके बारे में तो जो मेरे विचार थे 100% वही कहानी निकल कर आया।
जी।
हुआ क्या कि जब उनका बढ़ा, उसमें पढ़िएगा, हमने वो उनका जो वक्तव्य है, उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया है पूरा उनकी वाइफ ने, हमने वो भी डाला था ग्रुप में। उन्होंने साफ बताया कि जब समायोजन हुआ तो हमारे घर में टीवी, फ्रिज, पंखा, किसी चीज़ की कमी नहीं रह गई, सब आ गया, बच्चों को बढ़िया स्कूल में डाल दिया गया। तो ये तो जब समायोजन हुआ तब किया गया, ठीक, पैसा आने लगा था तो नीचे जहाँ पर थे वो उससे ऊपर चले गए।
हाँ जी। जी।
लेकिन जब समायोजन रद्द हुआ, जो भी कारण बना, तो अब जो व्यवस्था उन्होंने बना लिया था, अपना सोशल स्टेटस जो उन्होंने ऊपर उठा लिया था, अब वो उसको नीचे नहीं ला रहे थे।
जी। जी।
क्यों नहीं ला रहे थे? क्योंकि उन्हें हो सकता है थोड़ी समाज के अंदर शर्मिंदगी फील हो रही हो या जो भी। अगर भाई आपका बच्चा 500 रुपये वाले स्कूल में पढ़ रहा था, आपने 2000 वाले में डाल दिया, 30,000 मिल रहा था तब तो कोई दिक्कत नहीं था, 2000 में पढ़ रहा था।
जी।
लेकिन अगर आपको फिर से वापस वहाँ आ गए, आप 10,000 पर आ गए, तो आपको सोचना पड़ेगा कि अगर हमारे पास 3 बच्चे हैं और 2000 वाले स्कूल में पढ़ रहे हैं, 6,000 रुपये हम फीस में ही भर देंगे तो कैसे घर चलेगा? तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, अपने उस खर्चे को काटना पड़ेगा, न सिर्फ उसी खर्चे को बल्कि अन्य जहाँ भी और खर्च हो रहे हैं काटना पड़ेगा।
जी।
तो हमें जब फोन आते हैं कुछ लोगों के, जो अन्य लोग बताते हैं जहाँ पर शिक्षा मित्र का समायोजन हुआ था, तो जो अन्य फ़ोन करने वाले हैं, बीएड वाले, बीटीसी वाले या जो भी पास पड़ोस में तो सभी लोग रहते हैं।
जी। जी जी
तो बहुत सारे लोगों ने बताया या कुछ लोग ऐसे भी फ़ोन किए जिनके घर में शिक्षा मित्र हैं, तो उन्होंने बताया, उन्होंने जो बताया हम वो बता रहे हैं, ये मेरा नहीं है, कि जब ये समायोजन हुआ तो उसके बाद ये जो शिक्षा मित्र थे उनके आसपास वो सीधे मुंह बात नहीं करते थे, अकड़ में चलने लगे थे, ताने मारने लगे थे, वगैरह वगैरह इस तरह की चीज़ें होने लगी थी।
जी सर। कुछ लोग तो सर उनमें से ऐसे भी थे जो शिक्षा मित्र से मतलब समझो टीचर बने थे, और वो मतलब हम लोगों के साथ ही मतलब नहीं बोलते थे अच्छे से, हम लोगों के साथ भी पेश नहीं आते थे।
हम्म। हम्म।
कुछ लोगों में इसी मतलब भावना आ चुकी थी कि ये शिक्षा मित्र हैं, हम टीचर हैं।
तो आपने भी फेस किया कि आपका समायोजन नहीं हुआ और जिसका हो गया।
<laughs> हाँ, लेकिन हमें इस चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि मैं तो सोच की बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन जो ईश्वर ने दिया है हमें हमारे लिए ठीक है।
हम्म।
अभी भी यही बात है, जो होगा ठीक है, अच्छा ही होगा, हमारे मन में तो अभी भी यही बात है।
हम्म।
इतनी लालसा नहीं है कि हाँ हम टीचर ही बनना है, ये थोड़ा सा बस ये रहता है कि अगर हाँ चलो थोड़ा सा बढ़ जाएगा, हम अपने बच्चों को अच्छी तरह से लिखा पढ़ा पाएंगे, बस यही है, और हमें ज़्यादा अपेक्षाएं नहीं रखते हैं।
तो आपने हम्म। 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 तो अच्छा, बिल्कुल। अच्छा, आपने भी देखा है कि जिनका समायोजन हुआ और जिनका नहीं हुआ, तो समायोजन होने वाला जिनका समायोजन नहीं हुआ उनके प्रति कैसी सोच बना लिया, क्या कैसा व्यवहार करने लगा, आपने देखा है ना?
जी जी लेकिन कुछ अच्छे भी थे सर मेरे स्कूल में, जैसे कि मतलब ये था कि वो जो टीचर थे उनको तो वो तो होके चले गए थे, ट्रांसफर होके अपने इसमें चले गए थे। सिर्फ हम दो ही बचे थे, जो एक शिक्षा मित्र था समायोजित होके आया था वो, और एक मैं, सिर्फ हम दो ही बचे थे।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
लेकिन मतलब वो तो खैर बहुत ही अच्छे इंसान है अभी भी, मतलब भले ही अब वो शिक्षा मित्र आएगा, लेकिन उस टाइम पे टीचर थे, तब भी उन्होंने हमें भरपूर सहयोग दिया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं काफ़ी दूर से अपने ससुराल से जाती थी, डेली अप डाउन करती थी जैसे कि, तब वो मेरे से छोड़ने भी आते थे, अगर बाई चांस मैं लेट हो जाती मुझे लेने भी आते थे।
अच्छा अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत हेल्प किया है उन्होंने।
खैर, हाँ।
वो तो बस सब एक जैसे नहीं होते हैं, अच्छे लोग भी होते हैं।
हाँ, सब एक जैसे नहीं होते हैं। हम्म। हम्म।
हाँ जी, लेकिन अधिकतर के लोगों के मन में ये बात आ चुकी थी।
तो हम जो भी बात कर रहे हैं, हाँ, नहीं, हम ये बात नहीं कर रहे हैं कि 100% लोग ऐसे हो गए थे, लेकिन अधिकतर लोग ऐसा व्यवहार करने लगे थे, चाहे वो जिनका समायोजन नहीं हुआ था उन शिक्षा मित्रों के प्रति, या उनके ही स्कूल के अन्य जो टीचर थे, या उनके आसपास पड़ोस जो लोग रहते थे, तो इस तरह का व्यवहार करने लगे।
हाँ जी। जी। नहीं। जी
अब मान लीजिए, सपोज हम शिक्षा मित्र हैं, ठीक है, हम जिस समाज में रहते हैं, हमारे आसपास जो लोग रहते हैं, हमारा समायोजन हुआ, अब हम अकड़ के चलने लगे, उनको ताने मारने लगे और बहुत कुछ करने लगे, और फिर एक दिन समायोजन रद्द हो और फिर उन्हीं लोगों के बीच से हमें गुजरना हो, तो हमें कैसा फील होगा?
जी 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 जी। ये तो है। तो
तो ये जो मौतें हुई हैं, चाहे किसी ने सुसाइड किया या जो भी हुआ, अगर ध्यान से देखा जाएगा तो उसके कारण वो खुद बने हैं, वो समझे नहीं स्थिति परिस्थिति को, बैलेंस नहीं कर पाए।
नहीं सर।
खैर,
सुसाइड करना हल थोड़ा ना होता है, जरूरी नहीं है। अब हम शिक्षा मित्र भी ना होते तब भी तो अपना घर चलाते सर।
ये सरकारी आंकड़े कहिए या वास्तविक आंकड़े कहिए, वास्तविकता है ये।
जी
आप अपने भी आसपास देखिएगा, जितनी आबादी रहती होगी कुछ परसेंट लोग ही सरकारी नौकरी करते होंगे, अच्छा बिजनेस होगा, अच्छा पैसा कमा रहे होंगे। ज़्यादातर लोग छोटी नौकरी करने वाले, मेहनत मजदूरी करने वाले होंगे।
ये तो है।
और जिनसे आप मिलेंगी सुबह से शाम तक, उसमें जो है आप देखिएगा 5-10% लोग ही जो है ठीक ठाक कंडीशन में होंगे, बाकी लोग परेशान होंगे, उनकी इनकम 5,000 10,000 यही होगी। तो ये तो सबके साथ है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ शिक्षा मित्र के साथ।
जी सर।
खैर जो भी हुआ है उसको हम सही नहीं कहते हैं, गलत ही हुआ है, लेकिन परेशान वही है जो स्थितियों को जो कहा जाता है ना कि चाहे समय अच्छा हो या बुरा, एक समान बने रहना चाहिए।
बस एक देखा जाए तो उनकी गलती भी नहीं है, मतलब ये देखिए अगर कोई भी है अपने लेवल से ऊपर उठता है तो वो सभी सोचता है कि हमारे पास अच्छा हो।
हम्म हम्म
उन्हें ये भी नहीं पता था कि हमारी लोग नौकरी ऐसी चली जाएगी। अगर सबको ये आभास होता तो शायद वो लोग इस तरह से नहीं जीते, नॉर्मली रहते।
हम्म। अच्छा, अगर हम ये कहें कि जो 3,500 पा रहे थे शिक्षा में और फिर 30,000 पाने लगे, अगर उन्होंने ये सोचा होता कि 3.5 पर हमारा काम चल रहा था तो हम अपने खर्चे को बहुत ना बढ़ाएं, थोड़ा सा मान लेते हैं थोड़ा सा ऊपर जाते, 5,000 8,000 10,000 अपना खर्चा कर लेते, बाकी 20,000 रुपए उठा करके वो सेविंग करना शुरू करते और फिर मान लेते हैं समायोजन रद्द होता तो उन्हें तकलीफ होती या वो पैसा जो सेविंग करके रखे रहते वो उन्हें हेल्प करता रहता?
जी। जी बस वही है ना, सबसे ज्यादा काम ये है सर विश्वास। उन्होंने विश्वास किया सरकार पर कि अब तो हमारा फाइनली हो चुका है, अब कुछ नहीं होगा।
हम्म हम्म। तो नहीं, विश्वास नहीं, यहाँ पर मैनेजमेंट उनका जो है हम कहेंगे सही नहीं था।
ये था।
इन फ्यूचर चाहे शिक्षा मित्र हो, चाहे बीएड बीटीसी या दुनिया का कोई इंसान हो, जब भी वो कमाना शुरू करे
हाँ, सेविंग तो होनी चाहिए अपनी।
उसको 30 से 40%, अगर 10,000 कमा रहा है तो अपने को जितना दबा सकता है दबा करके 3,000 4,000 रुपए, अगर 10,000 कमा रहा है तो 3-4 हज़ार, अगर 1 लाख कमा रहा है तो 30-40 हज़ार, इतना तो उसको सेविंग करके चलना चाहिए, ताकि कल को अगर हमें इमरजेंसी में पैसे की ज़रूरत हो तो किसी के सामने हाथ ना फैलाना हो, कोई छोटी मोटी चीज़ों की ज़रूरत हो तो हमें सोचना विचारना ना पड़े, अपने पास हम पैसे रहेंगे, सक्षम रहेंगे।
जी जी
अभी ये जो होने जा रहा है, हो जाएगा जब नियुक्ति वगैरह शिक्षा में फिर से परमानेंट हो जाएंगे।
जी।
अगर आज की तारीख में देखा जाए 40,000 सैलरी है, तो हम तो हर व्यक्ति से कहें, चाहे वो शिक्षा मित्र हो या बीएड वाला या बीटीसी, अगर 40,000 पा रहा है तो अपने सैलरी का 20,000 यानी आधा 50% चुपचाप उठा करके बैंक में रखे, छुए ना, 20,000 में अपनी ज़िंदगी स्टार्ट करे।
हम्म।
जहाँ कुछ नहीं पा रहा है वहाँ 20,000 में उसका सब कुछ चलने लगेगा। कोई ज़रूरी नहीं है कि हमारी नौकरी लगे तो तुरंत घर में टीवी फ्रिज सोफा आ ही जाए, थोड़ा देर से आएगा, जैसे इतने दिन नहीं था कुछ दिन और नहीं रहेगा, धीरे धीरे होगा।
ये तो है, पहले तो मेरा भी मानना यही है सर, पहले हम सेविंग करें उसके बाद खर्चे करें। कम से कम 4-5 साल तो ऐसे ही रखें खुद को।
एग्जैक्टली आज के टाइम में, 4-5 साल इन्हें ये कंटिन्यू करना होगा। हाँ, पैसा जुटाते जाइए, फिर उस पैसे में से थोड़ा थोड़ा खर्च करते जाइए, कोई बड़ी चीज़ लेते जाइए।
नहीं, मतलब मेरे कहने का मतलब है 4-5 जब हम करेंगे सेविंग ये सोच कर फिर तुम लोगों की हैबिट बन चुकी होगी ना, फिर तुम खुद ही बचाएंगे आगे जाके।
हम्म। 3 साल कोई भी नौकरी मिलती है तो 3 साल तो प्रोविजन पीरियड होता है, ठीक है।
हाँ जी।
उसको ये मान के चलिए कि नौकरी रहेगी या जाएगी कोई गारंटी नहीं है प्रोबेशन पीरियड में।
जी।
तो कम से कम 3 से 5 साल व्यक्ति को आधी सैलरी बचानी चाहिए।
जी।
और आज के टाइम में समय को ध्यान रखे, बैंक के अकाउंट में 5 लाख 10 लाख रुपए होने चाहिए, ताकि कल को कोई भी दिक्कत आए, कुछ भी बड़ी या छोटी चीज़ आए, तो हम अपने पैसे से इसका काम कर सकें।
जी।
तो आप भी जो है ध्यान रखिएगा, जब जॉब मिल जाएगी 50% मान के चलिएगा कि ये सैलरी मेरी है ही नहीं, उसको उठा के सीधे रखना शुरू कीजिएगा।
जी।
ये नहीं कि आ गया तो मम्मी के लिए, भाई के लिए, या घर में देवर हैं, सास हैं, ससुर हैं, इनके लिए उनके लिए, भाई खुश करना सबको अच्छा लगता है सब।
<laughs> नहीं, ये तो ये देखो ईश्वर का दिया सब कुछ है, भाई भी सक्षम है, सब सही है।
नहीं होता है थोड़ा सा कि भाई हमारे पास पैसा आया तो हम अपने लोगों को खुश रखना चाहते हैं, उनके लिए कुछ करना चाहते हैं, अच्छी बात है।
हम्म, हाँ जी। हाँ
हम अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं, वो भी अच्छी बात है। लेकिन अगर मेरी इनकम 40,000 है और हम 2,000 3,000 वाले में डाल रहे हैं तो
जी। नहीं, वो तो देखो, वो तो हम अभी भी उसी में ही पढ़ा रहे हैं जिसमें हमें पढ़ाना है। हम तब भी उसमें ही पढ़ाएंगे जिसमें हमें पढ़ाना है, हमारा चेंज नहीं होगा।
हम्म।
<laughs> हाँ।
यही कि देखिए स्कूल सेम है, हम भी पढ़ाए हैं प्राइवेट स्कूलों में भी, हम केंद्रीय विद्यालय।
हाँ, वो तो अगर जब हम बच्चों को घर में पढ़ाएंगे तभी पढ़ेंगे बच्चे। स्कूल में आप कैसे भी स्कूल में डालो तब नहीं पढ़ेंगे।
हाँ हम तो।
हम खुद की कंडीशन देख लो सर, हम लोग पढ़ाते हैं स्कूल में, मेहनत करते हैं, घर पे वो नहीं पढ़ते हैं।
हम्म। हम्म।
तो वो थोड़ा इतने एक्टिव नहीं है। हम अपने बच्चों को घर पे भी पढ़ाते हैं, वो थोड़ा सा ज़्यादा पढ़ लेते हैं, बस यही फर्क है और कोई फर्क नहीं है।
हम्म। बिल्कुल वही चीज़ आपको बताने जा रहे हैं कि हम तो केंद्रीय विद्यालय में भी पढ़ा चुके हैं, नवोदय विद्यालय में भी, और जो प्राइवेट अच्छे स्कूल हैं DAV, DPS, Sunbeam जैसे, इन स्कूलों में भी पढ़ा चुके हैं।
जी। जी।
और सरकारी स्कूल के भी बच्चे हमारे पास जब हम पढ़ाते थे कोचिंग ट्यूशन तो आते थे, हमने सारे स्कूल देखे हैं।
जी। जी।
वास्तविकता ये है कि स्कूल सिर्फ माहौल देता है। सरकारी स्कूल का थोड़ा माहौल अलग है, इंग्लिश मीडियम स्कूलों का थोड़ा सा, जो बड़े स्कूल है उनका थोड़ा माहौल अलग है, लेकिन पढ़ाई।
ये तो है। नहीं सर, हम तो पूरा प्रयास कर रहे हैं, माहौल भी दे रहे हैं अब बच्चों को, बहुत मेहनत कर रही हूँ मैं, फोर्थ क्लास मेरे साथ में है।
हम्म। हाँ तो सरकारी स्कूल भी चेंज हुए हैं काफी।
लेकिन प्रॉब्लम यही है, उनके गार्जियन है ना, वो ध्यान नहीं देते, उन्हें यही नहीं पता है क्या है, बस यही चीज़ है बस।
हाँ हाँ, यही चीज कि हम महंगे स्कूल में डाल तो देंगे, टीचर मिल गया, स्कूल मिल गया, संगत मिल गया, लेकिन जो और बच्चे वहाँ पढ़ रहे हैं उनके जो माता पिता हैं वो घर में जो चीज दे रहे हैं उसे, वो तो हम दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे, ये भी तो हमें ध्यान देना पड़ेगा।
हम्म, जी। जी।
लोग यहीं पर फेल हो जाते हैं, महंगे स्कूल में डाल तो देते हैं, लेकिन घर पर जो चीजें अन्य बच्चों को मिल रही हैं, ट्यूशन मिल रहा है या फिर उनके माता पिता ध्यान दे रहे हैं, या फिर उनका शेड्यूल ऐसा बनाए हैं कि वो बच्चे जो है पढ़ने पर फोकस करते हैं, वो चीज नहीं दे पाते हैं, तो महंगे स्कूल में डालने का कोई मतलब नहीं बनता।
जी। जी।
तो जब तक घर पर।
जी, ये हमारे जी।
घर पर जब तक पेरेंट्स ध्यान नहीं देंगे, घर पर जब तक बच्चा बच्चा स्कूल में कितने देर रहता है, 6 घंटे 8 घंटे रहता है, और एक टीचर के साथ वो 40 मिनट बिताता है। 40 मिनट में एक टीचर थोड़े उसकी दुनिया पूरी बदल देगा।
जी। जी।
वो पूरा टाइम घर पे बिता रहा है, आसपास समाज में बिता रहा है, तो उसको घर पर ही और आसपास जो भी माहौल है उसी से ज़्यादा सीखने को मिलता है। खैर, ये सब तो समझने वाली बातें हैं, जो लोग समझते हैं वो समझेंगे, जो नहीं समझते हैं, बहुत सारे ऐसे माता पिता हैं जो कि पैसा तो बहुत है वो, लेकिन घूमने फिरने ऐश करने में है, बच्चे को बढ़िया स्कूल में नाम लिखा दिया, कोचिंग ट्यूशन लगा दिया, लेकिन खुद कभी ध्यान नहीं देते, वो भी बच्चे बेकार होते हैं।
हाँ जी, ये तो है ही। सर।
हम्म।
सर जो नवोदय स्कूल में होते हैं, जो नवोदय स्कूल होता है, ये किस तरह के होते हैं?
हम्म।
ये अच्छे होते हैं एजुकेशन में?
देखिए, हमारे भारत के अंदर दो प्रकार की शासन प्रणाली है, एक केंद्र है, एक राज्य है।
जी।
ठीक है।
हाँ जी। जी।
यानी अब हम राज्य की बात करें तो यहाँ पर दो सरकारें काम कर रही हैं, एक राज्य सरकार और एक केंद्र सरकार। और जो केंद्र शासित प्रदेश होते हैं उनमें एक ही सरकार होती है केंद्र की, और सिर्फ वही सब कुछ करती है।
जी सर। जी।
क्योंकि हमारा राज्य है तो यहाँ दो प्रकार की सरकारें हैं। तो हमारे यूपी के अंदर दो तरह के स्कूल हैं, केंद्र के द्वारा चलाए जा रहे हैं भी और राज्य के द्वारा चलाए जा रहे हैं।
हम्म,
तो केंद्र के द्वारा जो चलाए जा रहे हैं वो हैं केंद्रीय विद्यालय और नवोदय विद्यालय।
जी सर।
इसके अलावा भी और भी हैं, ठीक है, कस्तूरबा वगैरह भी है, तो उतना उनका रोल नहीं है, राज्य सरकार ही उसमें ज़्यादा कुछ करती है। तो जो केंद्रीय विद्यालय है वो जो सेंट्रल गवर्नमेंट के, केंद्र सरकार के जो एम्प्लॉइज हैं, जो उनके कर्मचारी हैं, उनके बच्चों को पढ़ाने के लिए स्पेशली बनाए जाते हैं केंद्रीय विद्यालय।
जी सर। हम्म, जी सर। जी। जी।
आज के डेट में करीब 1200 के आसपास केंद्रीय विद्यालय चल रहे हैं। भारत के बाहर भी हैं कुछ केंद्रीय विद्यालय, भारत के बाहर जहाँ पर हमारे गवर्नमेंट के एम्प्लॉइज हैं, काम कर रहे हैं, तो उनके बच्चों को पढ़ाने के लिए वहाँ पर भी कुछ देशों में हमारी गवर्नमेंट ने केंद्रीय विद्यालय वहाँ भी खोला है।
जी। वो रहते हैं।
तो आप जब भी केंद्रीय विद्यालय देखेंगी तो वहाँ पर आसपास कहीं ना कहीं आपको दिखेगा कि केंद्रीय कर्मचारी मिलेंगे आपको, तो वहीं पर स्पेशली खोला जाता है।
जी। जी। जी।
जैसे कि हमारे यहाँ अभी थोड़ा दूरी पर एक जगह बन रहा है, आर्मी कैंप बन रहा है।
जी। जी।
तो अब ये बन रहा है यहाँ पर, जब वो
नहीं सर, मैं वो तो है ही केंद्रीय विद्यालय में, जो नवोदय विद्यालय है राजीव गांधी।
नवोदय पर भी आ रहे हैं, नवोदय पर भी आ रहे हैं, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे हैं ताकि हर स्कूल को अच्छे से समझ जाइए।
हाँ जी।
तो अभी यहाँ पर जो कैंप बन रहा है, जब यहाँ आकर रहने लगेंगे, ये चालू हो जाएगा, तो फिर उनके जो एम्प्लॉयज होंगे उनके बच्चों को पढ़ने के लिए गवर्नमेंट एक स्कूल अलग से खोलेगी। ठीक है, ये तो हो गया केंद्रीय विद्यालय।
जी सर।
और केंद्रीय विद्यालय जो होता है दो तरह का होता है, शुरुआत में 1 से 5 तक चलता है और फिर बाद में उसी को बढ़ा करके इंटर तक, हाई स्कूल या इंटर तक कर देते हैं।
जी।
हाँ जी।
यानी केंद्रीय विद्यालय में 1 से 12 तक की कक्षाएं चलती हैं।
जी।
केंद्रीय विद्यालय का सेम प्रोजेक्ट लगभग है नवोदय विद्यालय, लेकिन नवोदय विद्यालय का कॉन्सेप्ट क्या है, ये ग्रामीण क्षेत्र के बच्चों के लिए खोला गया है।
जी।
ये आप जब भी पाएंगी तो देखेंगी जहाँ पर नवोदय विद्यालय होगा वहाँ दूर दूर तक आबादी देखने को नहीं मिलेगी जल्दी।
नहीं सर, वो दूर ही होते हैं गाँव से, अंदर ही जंगल में ही होते हैं।
हाँ, वो जंगल वंगल में ही कहीं पर देखने को।
हाँ जी।
ये और ये आवासीय होते हैं, बच्चों को इसी में रहना है, टीचर को इसी में रहना है, उसी में रहेंगे, उसी में पढ़ाई होगी, उसी में खाएंगे पिएंगे, सब उसी में फुल टाइम। तो यहाँ पर जो है कक्षा 6 से कक्षा 12 तक की कक्षाएं चलती हैं।
जी। बारिश। जी।
अच्छा, इनमें एडमिशन होता है एंट्रेंस के माध्यम से और गांव के बच्चों को ही लिया जाता है।
मैं खुद करा रही हूँ ना, अपने बच्चे की तैयारी करवा रही हूँ नवोदय की भी।
तो नवोदय में जो भी बच्चा जाएगा तो सबसे अच्छी बात ये होगी कि उसका एक फिक्स रूटीन होगा, कब उठना है, कब सोना है, वो सब धीरे धीरे उसमें ढल जाएगा और फिक्स टाइम पर वो काम करना है।
जी। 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 जी।
घर में कितना भी कुछ भी हो जाए, जिस दिन छुट्टी रहेगा फिर मनमाना हो जाता है शेड्यूल।
जी। जी।
2 दिन छुट्टी है तो भी, 10 दिन छुट्टी हो गई तब तो सब डूब जाता है। और वहाँ क्या है कि छुट्टी में तो बड़ी छुट्टियां जब होंगी तब घर आने को मिलेगा, नहीं तो संडे भी वहीं बिताना है, 1-2 दिन का और कोई छुट्टी होगा तो भी वहीं बिताना है। और खाना खाने का, सोने का, उठने का, हर चीज़ का टाइम फिक्स रहता है, छुट्टी में भी उसी टाइम पर उठना है।
जी। जी सर।
और डाइट भी फिक्स रहती है, डेली जो मेन्यू होता है उसी के अनुसार ही खाना बनता है, तो वो भी फिक्स उनको जो भी पोषण है मिलता रहता है।
जी सर। जी।
तो नवोदय में अगर आप अपने बच्चे को डालना चाह रही हैं तो अभी से उसकी तैयारी शुरू करा दीजिए। क्लास 6 में एंट्रेंस दे करके एडमिशन हो जाएगा। बस आपको।
जी हाँ जी, वो तो करा रही है सर, वो तो 200 पिछले साल से तैयारी में है सर।
अच्छा अच्छा, तो अभी कौन से क्लास में है?
हाँ जी। अभी फिफ्थ में है, अब की बार देगा वो।
अच्छा अच्छा, तो मार्केट में नवोदय के बुक मिलते हैं और कुछ पुराना।
हाँ जी। हाँ जी, उनसे ही करा रही हूँ, लूसेंट भी, अरिहंत वगैरह सब बुक कंप्लीट।
हाँ, आप ये मान करके चलिए कि क्लास 6 का पूरा सिलेबस उसे तैयार करना पड़ेगा,
हाँ जी सर।
क्योंकि वो जो भी क्वेश्चन वगैरह पूछते हैं जो आप देखेंगी तो क्लास 6 की चीज़ें बहुत सारी पूछते हैं।
हाँ जी, क्लास 6 का ही होता है, जो उसके पिछले एग्जाम के वो है मॉडल, वो भी लेके आई।
तो अगर अगर बच्चा क्लास 5 का क्लास 6 का पूरा सिलेबस तैयार कर लेगा और थोड़ा सा जो रीजनिंग वगैरह है जो कि स्कूल में नहीं पढ़ाए जाते हैं लेकिन उसमें आता है, थोड़ा सा रीजनिंग वगैरह लेकर के पढ़ेगा, सिलेबस आप देखेंगे समझ जाएंगे, तो वो तैयारी कर लेगा, आराम से निकाल लेगा।
जी सर। जी। जी। रीजनिंग भी है उसमें। नहीं, वो देख लिया है सर मैंने, वो करा रहे हैं ना हम लोग उसको। रीजनिंग भी है, हिंदी भी है और मैथ भी है।
हम्म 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 हम्म।
हाँ जी, सब चीज़ें हैं उसमें।
तो बच्चे को जब क्लास 5 एग्जाम हो जाएंगे, इसके बाद एक दिन आराम मत करने दीजिएगा। क्लास 6 के बुक एकदम उसको पूरा तैयार कराते रहिएगा। जो जो सब्जेक्ट आते हैं देख लीजिए, मैथ और जो भी सब्जेक्ट रहते हैं क्लास 6 का उसको एकदम तैयार करा लीजिएगा, ताकि एंट्रेंस से पहले क्लास 6 का पूरी पढ़ाई कर चुका हो वो।
हाँ जी। हम्म, जी सर।
चलिए फिर काफ़ी लंबी बात हो गई है, रखते हैं।
हाँ जी सर जी, धन्यवाद सर आपका बहुत। और सर ये उस पर मत डालियो यूट्यूब पे।
Welcome. अरे क्यों परेशान होते हैं इसके लिए, चलिए ठीक है।
<laughs> नहीं सर चलो ठीक है, आप कटिंग करके डाल दियो, लेकिन जब मैंने अपना नाम बोला ना तब उसके बाद ही डाल दियो।
हाँ वो, हाँ जब कोई कहता है तो हम वो हटा देते हैं पार्ट।
हाँ जी वो हटा दियो आप सर।
ठीक ठीक ठीक, चलिए ठीक।
ठीक है सर, ठीक है, thank you sir.
hmm Welcome.